होता है कि आपको जा जा के कन्विंस करना पड़े, एक होता है कि आप कंपनीज खुद ही फैसला करें। और ये मैं बेंगलुरु के अंदर इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं।
वो हालांकि हम मुसलमान हैं, वो भी मुसलमान मुल्क है और हिंदू पे एतबार कर रहे हैं, तो ये लम्हे लम्हे फिक्रिया है।
सारा Middle East, particularly Saudi Arabia and UAE जो है वो ये कह रहे हैं कि हमें इंडिया के अंदर पैसे लगाने हैं। There is no other country, neither Bangladesh nor Pakistan, जहाँ पे वो कहते हैं कि इंडियन स्टार्टअप्स।
क्या वजूहात है सऊदी के प्रिंस हो या दुबई के प्रिंस हो या मुस्लिम ममालिक के लीडर्स हो, वो इंडिया को प्रेफरेंस देते चले जा रहे हैं।
When it comes to business, the Saudis are looking India only purely from a business lens.
Saudi Arabia क्यों फिर मुसलमान देखेगा या फिर हिंदू क्यों देखेगा?
इंटरेस्ट नहीं, उसको ये भी है कि ना कि मेरा पैसा ज़ाया तो ना जाए, कहीं जाए ज़ाया ना जाए, यानी कि मैं भी कहीं पर हज़ार रुपये भी लगाऊंगा ना तो मैं कहूँगा कि ज़ाया जो मैं नहीं लगाऊँ, पाए मेरा भाई भी हो।
ज़ाया ना जाए, सही बात
अब सऊदी अरब जो है वहाँ पे एक asset manager Hertz financial private capital group है जो कि इंडिया के अंदर तकरीबन जो है 750 मिलियन के जो फंड्स हैं वो लेके आ रहा है। ये देखें, एक होता है कि आपको जा जा के कन्विंस करना पड़े, एक होता है कि आप कंपनीज खुद ही फैसला करें। और ये मैं बेंगलुरु के अंदर इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं। अब सारा सऊदी अरब, जिसमें पर्टिकुलरली सारा Middle East, particularly Saudi Arabia and UAE जो है वो ये कह रहे हैं कि हमें इंडिया के अंदर पैसे लगाने हैं। There is no other country, neither Bangladesh nor Pakistan, जहाँ पे वो कहते हैं कि इंडियन स्टार्टअप्स, इंडियन स्टार्टअप्स जो है they are known as a growth capital है, ठीक है जी, वहाँ पे होना ही होना। ये रियाद बेस्ड ग्रुप है जिसकी मैं आपको बात कर रहा हूँ। इसके तकरीबन कुछ छः बिलियन डॉलर के इनके एसेट्स हैं। ये अगले तीन सालों के अंदर ये पैसे लगा रहा है। अब देखें, ये ज़्यादातर जो पैसा जाएगा ये इंडिया की होम ग्रोन कंपनीज में पैसे लगा रहे हैं। It means कि इंडियन कंपनीज के अंदर इतनी जान है कि वहाँ पे आके बाहर से लोग पैसा इंजेक्ट करेंगे। और ये आप देखें कि the Saudis have stopped looking India from a lens of Hinduism. When it comes to business, the Saudis are looking India only purely from a business lens. They don't see India as a Hindu India. For the last 77 years, Pakistan has tried everything to convince the Muslim world कि भाई देखें वो हिंदू कंट्री है, मुसलमानों को अच्छा नहीं समझते, वहाँ पे मुसलमानों के साथ ज़्यादती हो रही है, कश्मीर में देखें उन्होंने क्या किया हुआ है, ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कोऑपरेशन जो है वो अपनी एक लगी हुई है। आ, लेकिन at the end of the day एक होता है सऊदी गवर्नमेंट, एक होता है सऊदी प्राइवेट सेक्टर, ठीक है जी। आ, अब ये साढ़े सात सौ मिलियन डॉलर जो लगा रहे हैं, ये इसमें से कुछ दो इसमें से कुछ पैसा उन्होंने पहले ऑलरेडी लगाया हुआ है, ठीक है। अ, और टोटल एक बिलियन डॉलर है, लेकिन कुछ साढ़े तीन सौ मिलियन जो है वो इंडिया की प्राइवेट इक्विटी कंपनीज के अंदर लगाएंगे, ठीक है जी। अ, अ, और कुछ दो, दो, दो सवा दो सौ मिलियन डॉलर ऑलरेडी वो 2017 से जो उन्होंने अपने ऑपरेशन शुरू किए। सो ये साढ़े सात सौ मिलियन मतलब एक एक हफ्ते में इतना पैसा आ रहा है। So why are they coming? It's only the opportunity, ठीक है। 10 साल पहले, 15 साल पहले इंडिया के अंदर ये अपॉर्चुनिटीज नहीं थी। अब एक there is a full range of entrepreneurs, पूरी की पूरी कंपनीज हैं, मतलब बिल्डिंग्स खड़ी हो गई हैं टेक्नोलॉजी के हवाले से इंडिया के अंदर। और ये इसे कहते हैं, Indians are calling this as, या the foreigners are calling this as home grown ecosystem, जो कंज्यूमर गुड्स में है और बहुत सारी और जगहों में अंदर है। So it's a lot of money. और प्राइवेट इंडियन कंपनीज के अंदर it means कि इंडिया कंपनीज पहले ऑपरेशन शुरू करते हैं, they have a plan, they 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 do something, then they ask the foreign investors के देखे भाई आप इस स्टार्टअप में पैसा लगाओगे, ये रिटर्न ओवर इन्वेस्टमेंट है, आए और आपको हम आपके आपको फायदा मिलेगा। अब जितने भी मिडल ईस्टर्न फंड्स जो आ रहे हैं, अ, कहीं स्टेट ओन्ड है और कहीं प्राइवेट जो है वो आ, है के ज़रिए आ रहे हैं, ठीक है जी। आप देखें, आ, ये जो मैंने सुना है अभी तक, जो मेरी इंफॉर्मेशन एंड रिसर्च है कि पिछले पाँच सालों में सिंस, ठीक है जी, पिछले पाँच सालों में से लेके 2023 तक, ठीक है जी, मिडल ईस्ट जो है वो तकरीबन एक सौ one hundred sixty four private deals के अंदर इंडिया में शामिल है। और ये जो फंड्स हैं तकरीबन 40 बिलियन डॉलर के फंड रेज किए हैं इंडियंस ने, ठीक है जी। और इसमें से कहा जा रहा है कि ये जो, अ, ये जो कंपनीज हैं, ठीक है जी, ये बहुत तेज़ी से पैसा लगा रही हैं। और ये मेरा डाटा नहीं है, ये वेंचर इंटेलिजेंस है, ये बेसिकली जो प्राइवेट इन्वेस्टमेंट्स को ट्रैक करता है। इस जो है वो एक सौ चौंसठ प्राइवेट डील्स में शामिल है, चालीस बिलियन डॉलर इंडियंस ने रेज किया है। It means these are the startups, Indian startups, Indian young minds, they are raising the money. वो मिडल ईस्ट जाते हैं, वो पैसा इकट्ठा करके लेके आते हैं। हमारे लड़के मिडल ईस्ट जाते हैं, कहते हैं अरे लुट के आ जाओ, इन्हों दाल आके एक बारी उन्होंने बैंकों तो पैसे लेके निकल के आ जाओ। पाँच दस साल लगाते हैं, कार्ड लेते हैं, यहाँ पे जो एक रेजिडेंस कार्ड होता है, कार्ड लेके उसके बाद फिर उस कार्ड के ऊपर एंड पाकिस्तानी पासपोर्ट पे अमेरिका का वीज़ा लेते हैं। उनको जी होता है जी ये बंदा जो यहाँ पे आ गया है तो इसने तो अब इधर ही रहना है, वो का, उनको वीज़े दे देते हैं, अमेरिका या कनाडा का वीज़ा लेते हैं। इस दौरान किसी यूरोपियन बैंक से फ्रॉड करते हैं एंड पैसा लेके निकल जाते हैं। Same they do in in Middle East, बहुत सारी जगहों में ये करते हैं। मतलब ये तो कोई बात ना हुई, ये तो कोई बात ना हुई यार।
कोई नेशनलिज्म नहीं है, कोई सेंस ऑफ रिस्पेक्ट नहीं है, कोई सेंस ऑफ ओनरशिप नहीं है कि जिस मुल्क में गए तुम जैसे भी गए उस मुल्क ने वहां से आपने खाया पिया सब कुछ लिया, ऑनर ली, इज्जत की, उसको आपने अपना समझा ही नहीं, ਉਹਨੂੰ ਛੱਡ ਕੇ ਲੱਗੇ। इट मीन्स ये क्या ये नेशनल बिहेवियर है?
आई होप दोस्तों आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। अगर हम इस वीडियो को लेकर बात करें तो पाकिस्तान के अंदर जिस न्यूज़ को कवर किया जा रहा है और जिस पर पब्लिक का रिएक्शन लिया जा रहा है, दरअसल वो न्यूज़ ये है कि अभी एक रिपोर्ट आई है और एक खबर निकल कर आई जिसमें बताया गया है कि सऊदी अरेबिया और यूएई की तरफ से भारत के अंदर जो स्टार्टअप हैं उनमें जो है ना मेगा इन्वेस्टमेंट की जा रही है। क्योंकि सऊदी अरेबिया हो या यूएई हो, जितने भी गल्फ़ कंट्रीज़ हैं, ऑयल रिच कम कंट्री हैं और गैस भी है इनके पास, ऑयल भी है, तो इन कंट्रियों को ये भी पता है कि भविष्य में इनकी डिमांड या तो कम हो जाएगी या ऐसा भी हो सकता है कि कभी कच्चा तेल ज़मीन के अंदर ख़त्म हो जाए, निकलता बंद हो जाए। तो ये जो कंट्री है अलग अलग देशों के अंदर जो आईटी की जो कंपनियां हैं, जो स्टार्टअप है नए नए, जिनकी फ्यूचर में काफ़ी ज़्यादा आवश्यकता होगी, ऐसी जगहों पर जो है ना इन्वेस्टमेंट इन कंपनियों के द्वारा, इन कंट्रियों के द्वारा लगातार की जा रही है। तो भारत के अंदर जितने भी स्टार्टअप हैं जिनमें उनको लगता है कि फ्यूचर में अच्छी ग्रोथ होगी, तो वहाँ पर जो है ना सऊदी अरेबिया हो गया, यूएई हो गया, वहाँ से इन्वेस्टमेंट आ रही है। और अभी हाल ही में एक रिपोर्ट आई है कि लगभग 1500 मिलियन यूएस डॉलर जो है ना वो भारत के अंदर सऊदी अरब की तरफ से इन जो स्टार्टअप हैं उनमें इन्वेस्ट किया जा रहा है। अब पाकिस्तानियों को ऐसा लगता है कि वो तो मुस्लिम कंट्री है, वो तो हमारा बरादर मुल्क है, तो फिर पाकिस्तान के अंदर इन्वेस्टमेंट क्यों नहीं आ रही है, इन्वेस्टमेंट भारत के अंदर क्यों जा रही है। जबकि इनको फ़र्क ये समझ में नहीं आता है कि उनको उनका फ्यूचर देखना है। पाकिस्तानियों के दिमाग में हमेशा यही रहता है कि हम मुस्लिम हैं, वो भी मुस्लिम है, तो भैया फिर तो आपको हमारा साथ देना पड़ेगा। तो ये सोच सिर्फ पाकिस्तान के अंदर है। दूसरे जितने भी देश हैं उनको अपना फ्यूचर देखना है, उनको पता है कि भविष्य में किस प्रकार की दुनिया होने वाली है, लेकिन पाकिस्तानियों का ऐसा कोई नॉलेज नहीं है। बाकी आपने पूरी वीडियो देखी है, अगर आपको कुछ कहना है तो कमेंट करके ज़रूर बताना। हम मिलेंगे अगली नई वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।